दोस्तों बात की जाए तो इंटरनेट पे आपको कमाल कमाल के काफ़ी इंटरेस्टिंग Gadgets भी मिलते हैं, लेकिन 2020 आ गए और काफ़ी सारे ऐसे Gadgets हैं जो आज भी मार्केट में बिक रहे हैं। लेकिन मैं आपसे रिकमेंड करूंगा कि इन गलत Gadgets को मत खरीदिए। काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो बहुत ज़्यादा आउटडेटेड हो चुकी है और इस समय उनको खरीदने का कोई भी सेंस नहीं बनता। ये आपके पैसे के सिर्फ बर्बाद होंगे और कोई भी आदमी इन Gadgets को बेचता हुआ देखे और कितना भी सस्ता मिले ना तब भी मत लेना। जी हाँ, ये बात करने वाला हूँ आज कुछ Gadgets के बारे में जिन्हें आपको बिल्कुल भी नहीं खरीदना चाहिए 2020 के अंदर। तो वेल, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करो। लेकिन सबसे पहले इस लिस्ट के अंदर जो नाम है ना वो है हमारे पास स्पेशल gadget का, जो कि है स्मार्टफोन के कैमरा लेंसेज। यानी कि आप लोगों ने देखा होगा नहीं, आपको एक्सटर्नल कैमरा लेंसेज देखने को मिलते थे कुछ समय पहले। कोई मैक्रो लेंस है, कोई जूम लेंस है। उसका क्या रहता था कि एक अटैचमेंट ला के अपने phone के ऊपर लगा लो, जूम अचीव कर लो, आपको मैक्रो शॉट देखने को मिल गया, अलग-अलग चीज़ें देखने को मिल गई। जी हाँ, इस टाइप की चीज़ें देखने को मिली थी। लेकिन रियलिटी में बात बताता हूँ, ये जो लेंसेज होते हैं ना रियल वर्ल्ड में अच्छे से काम करते ही नहीं है। मतलब phone का जो ओरिजिनल कैमरा है वो काफ़ी अच्छे तरीके से फोटो ले लेता है और जब आप एक एक्सटर्नल लेंस उसके ऊपर लगाते हो ना, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, इमेजेस की क्वालिटी भी बिगड़ जाती है। और ओवरऑल कहने का मतलब है कोई भी यूजफुल पर्पस सॉल्व नहीं करते, यानी कि कभी प्रैक्टिकली इनका यूज़ कोई करेगा भी नहीं और करेगा भी तो सिर्फ एक गिमिक की तरीके से, यानी कि ऐसा लगेगा कि मोबाइल phone आपका डीएसएलआर बन गया क्योंकि लेंस बाहर निकल रहा है, लेकिन वो क्वालिटी आप इससे अचीव कर ही नहीं सकते। जी हाँ, और आज के समय मोबाइल phone के कैमराज इतने बेटर हो गए कि वहाँ पे आपको एक बड़ा इमेज सेंसर देखने को मिलता है, मल्टीपल लेंसेज देखने को मिलते हैं, टेलीफोटो जूम लेंस भी मिल जाता है, कई बार कई बार मैक्रो लेंस देखने को मिल जाता है, कई बार आपको अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस भी देखने को मिल जाता है। तो यार ये कुछ बातें हो जाती है। तो कहने का मतलब है कि ये जो लेंसेज आपको देखने को मिलते हैं ना एक्सटर्नल स्मार्टफोन लेंसेज, इनसे थोड़ा दूर रहिए। और इसी के साथ ही बारी आती है 8K TVs की, यानी कि आजकल 8K TVs India में आना स्टार्ट हो चुके हैं। लेकिन क्या किसी को आज के समय में 8K TV पे इन्वेस्ट करना चाहिए? क्योंकि बहुत ज्यादा महंगे पहली बात तो, और कोई इतना ज्यादा पैसा देके जबरदस्ती 8K TV ले रहा है तो क्या वो वैल्यू फॉर मनी है? बिल्कुल नहीं। 8K का कंटेंट अवेलेबल नहीं है पहली बात। आने वाले समय में बहुत ही रेयर होता है कि 8K का कंटेंट आपको देखने को मिलेगा। फिलहाल के लिए दुनिया का जो मेन फोकस है ना स्ट्रीमिंग और जो ब्रॉडकास्ट वगैरह के लिए, वो 4K पे हो रखा है, पहली चीज़ ही हो जाती है। इसके साथ ही 8K का जब कंटेंट नहीं है तो 8K से रिलेटेड आपको सेट टॉप बॉक्स और जो अलग-अलग जो हार्डवेयर होता है ना वो काफ़ी कम देखने को मिल रहा है। और आज के समय मार्केट में ऐसे डिवाइसेस भी कम अवेलेबल है जिसका यूज करके आप 8K में गेमिंग भी कर सकते हो। 8K के लिए स्पेशल HDMI का इनपुट लगता है, वो भी काफ़ी सारे टीवीज होते हैं उनमें से आपको ये चीज़ मिसिंग देखने को मिलती है। जी हाँ, यानी कि नाम के लिए कंपनीज ने 8K TV बना दिया, लेकिन 8K TV completely useless हो रखा है। अगर आपको अगर एक अच्छा tv खरीदना है ना तो मैं सजेस्ट करूंगा एक अच्छा 4K TV लो। अगर आपका budget 1 लाख रुपए के ऊपर है तो मैं सजेस्ट करूंगा आप एक OLED TV लो। अगर आपके पास एक हाई क्वालिटी 4K में OLED TV है ना, उसकी क्वालिटी आपको बहुत ही ज्यादा जबरदस्त देखने को मिलने वाली है। कृपया करके जो 8K TV होते हैं ना इनसे थोड़ा दूर रहिए। और इसी के साथ ही मान लीजिए आप थोड़ा सस्ता tv खरीदने वाले हो मार्केट में, सोच रहे हो पैसे बचाने के लिए थोड़ा पुराना tv खरीद लेता हूँ या फिर एक ऐसा tv खरीद लेता हूँ जो नॉन स्मार्ट है, आपको ऐसा चीज़ लग रही है तो मैं सजेस्ट करूँगा कि आज के समय में कोई भी अगर नॉन smart tv खरीदना चाहता है ना, बिल्कुल भी मत खरीदना। सारे के सारे टीवीज आज के समय में मार्केट में जितने भी बन रहे हैं, कोई भी कंपनी आज के समय में टीवीज बना रही है, सबके सब स्मार्ट बना रही है, नॉन स्मार्ट टीवीज का मैन्युफैक्चरिंग बंद हो रखी है। और ये भी हो गया है कि जितने भी tv आपको नॉन स्मार्ट मार्केट में देखने को मिलते हैं ना, सबके सब पुराने मॉडल हो चुके हैं। तो क्या आप चाहते हो कि आप पुराना मॉडल लो या फिर नया मॉडल लेना चाहते हो जिसके अंदर आपको पहले से ही smart tv के सारे फीचर्स देखने को मिले? जी हाँ, तो ऐसा हो गया कि अगर कोई आज के समय में tv लेने वाला है तो रिकमेंडेशन ये कि वो एक smart tv ले। हो सकता है वो आज के समय में इस चीज़ का यूज़ ना करे, लेकिन हो सकता है साल डेढ़ साल के बाद जब इंटरनेट और अच्छे तरीके से पेनिट्रेट हो जाए तो धीरे धीरे उन फीचर्स का भी वो यूज़ करने लगे। क्योंकि देखा जाए तो फ्यूचर जो है ना वो tv का, वो केबल डीटीएच इनमें नहीं है, वो स्ट्रीमिंग के अंदर है। अगर आप पहले से ही smart tv ले रहे हो, भले ही दस बारह हज़ार का tv ले रहे हो, अगर वो smart tv है ना तो आप थोड़ा सा फ्यूचर रेडी हो जाते हो उस रेस में। और इसी के साथ ही बारी आती है एंड्रॉयड tv बॉक्सेस की। अब कई लोगों को लगता है कि वो एंड्रॉयड tv बॉक्स लेके tv को काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट बना देंगे। काफ़ी हद तक ये बात सही है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा एंड्रॉयड tv बॉक्सेस गिमिक होते हैं। अगर आपको लोगों को लगता है कि वो आप उसमें गेम्स वगैरह खेल सकते हो, तो जितने भी मार्केट में सस्ते वाले tv बॉक्सेस वो किसी काम के नहीं है। और दो ही चीज़ें मेरे को यहाँ काम के लगी, एक तो मी tv बॉक्स और लगा fire TV stick, that's it. इसके अलावा मार्केट में दूसरे tv बॉक्सेस बिल्कुल गिमिक है, ना गेम अच्छे से चलते हैं, ना नेटफ्लिक्स एचडी में स्ट्रीम होता है, और क्वालिटी वाली चीज़ देखने को नहीं मिलती। इवन काफ़ी सारी ऐप्स का जो सपोर्ट है ना इन सेट टॉप बॉक्सेस में आपको देखने को मिलता ही नहीं है, जो एंड्रॉइड tv बॉक्स मार्केट में है। फायर tv स्टिक यहाँ पे काफ़ी अच्छी है, वहाँ पे आपको अलग अलग ऐप्स का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और कुछ ऐसे फीचर्स भी मिल जाते हैं जो दूसरे एंड्रॉइड tv बॉक्स से लिमिटेड है। लेकिन फायर tv स्टिक का जो अच्छा मॉडल है वो है फोर के वाला, जो इंडिया में मौजूद आज के समय में बेस्ट हो जाता है। किसी को भी अगर अपने tv को स्मार्ट बनाना है, कोई फोर के या फुल एच डी, तो फायर tv स्टिक फोर के एक रिकमेंडेड प्रोडक्ट है। उससे देख के आप कभी भी डिसअपॉइंट नहीं होने वाला, आपको उसमें बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी। लेकिन ये बात है कि अगर आपका बजट कम है ना तो साढ़े तीन हज़ार रुपये का मी बॉक्स फोर के भी एक अच्छा ऑप्शन है, लेकिन उससे अच्छा हार्डवेयर आपको फायर tv स्टिक फोर के में देखने को मिलेगा। यहाँ पे एक क्लियर कट आंसर मैं आप लोगों को बता देता हूँ। इसके साथ ही देखा जाए तो बाकी जितने भी एंड्रॉइड tv बॉक्सेस है ना, उनसे थोड़ा सा दूर ही रहिए। अगर उनसे दूर रहोगे तो बेटर है। उन सबको आज के समय में खरीदने का कोई भी सेंस नहीं बनता है। और ऐसे ही बारी आती है पॉइंट एंड शूट कैमरास की। अब हम बात करें पॉइंट एंड शूट कैमरास आज से दस साल पहले समझ में आते थे, क्योंकि तब मोबाइल phone के कैमरास इतने अच्छे इवॉल्व नहीं हुए थे। आज के समय में budget point and shoot camera बिल्कुल भी मत खरीदना। कोई भी कैमरा के नाम पे वो एक धब्बा है और कुछ भी नहीं है, आपको क्वालिटी भी इतनी अच्छी नहीं मिल रही, आपको मोबाइल phone काफ़ी अच्छी क्वालिटी निकाल सकते हैं, मल्टीपल लेंसेज का भी सपोर्ट देखने को मिल सकता है। इवन मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, पॉइंट एंड शूट कैमरा कुछ अच्छे भी आए इस समय मार्केट में, लेकिन सब महंगे हैं, पचास हज़ार रुपये के ऊपर की कीमत के आते हैं और वो बनाए गए हैं मेनली व्लॉगिंग वगैरह को ध्यान में रखे। तो किसी को अगर व्लॉगिंग वगैरह करनी है और उसमें से अच्छी क्वालिटी चाहिए तो वो उतना ज़्यादा स्पेंड करे, और कोई अगर बहुत ही कम स्पेंड करने वाला है तो मेरा सजेशन ही रहेगा कि डीएसएलआर खरीद ले, या फिर एक अच्छा मोबाइल phone खरीदे जिससे वो फोटोग्राफी कर सकता है। पॉइंट एंड शूट कैमरा आज के समय में एक यूजलेस चीज हो गई है। और ऐसी ही बारी आती है वीआर हेडसेट की, यानी कि वीआर हेडसेट अगर आपके पास ऑकुलस है, एचटीसी वाइव है, वो खरीदना चाहते हो, बहुत सारा पैसा है, खरीद सकते हो। लेकिन जो मोबाइल वाले वीआर हेडसेट आते थे ना, आगे मोबाइल फंसा लो, वीआर में चीज़ों का मजा लो, वो चीज़ गुजरे ज़माने की हो चुकी है। कुछ नहीं होता, वो सिर्फ एक गिमिक साबित हुआ, रियल वर्ल्ड में कुछ भी चीज़ नहीं हुई। और देखा जाए तो जो वीआर हेडसेट थे ना, तो उसका जो ज़माना है ना वो कंप्लीटली जा चुका है। जी हाँ, तो वीआर हेडसेट खरीदने का सोच रहे हो, बिल्कुल भी मत खरीदो। और ऐसे ही बारी आती है यहाँ पे अनब्रांडेड powerbank की, यानी कि आपने सड़क पे चलते फिरते कुछ पावर बैंक्स देखे होंगे ना, पाँच सौ रुपये में दस हज़ार एम एच ले लो, बीस हज़ार ले लो, पच्चीस हज़ार एम एच ले लो, इस टाइप की चीज़ें रहती है ना। सड़क से powerbank कभी भी नहीं लेना, वहाँ पर सिर्फ एक बैटरी होती, बाकी सारी बैटरियाँ नकली होती है। कई बार तो देखा है कि powerbank से है ना, जो powerbank है वो चार्ज होने लगता है, phone को डिस्चार्ज करने लगता है। जी हाँ, ये प्रॉब्लम भी रहती है। और ये भी रहती है कि जब ऐसे लो क्वालिटी चीज़ें यूज़ की जाती है ना सस्ते powerbank में, तो ये एक्सप्लोजन वगैरह भी कर सकती है। जी हाँ, ये भी काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम है। इसके साथ ही मैं तो ये भी रिकमेंड करूँगा कि सड़क से ना आप पेन ड्राइव लीजिए, ना मेमोरी कार्ड लीजिए, ये भी सारे नकली आपको देखने को मिलते हैं। यहाँ तक अगर ईयरफोन भी ले रहे हो और आपने उसकी ऑडियो क्वालिटी चेक करी कि हाँ बज रहा है, लेकिन रियल वर्ल्ड में आपको लोगों को लगेगा कि इसकी ऑडियो क्वालिटी है ना कितनी ज़्यादा बेकार देखने को मिल रही है। तो सड़क पे आपको जितने भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम मिलते हैं ना, power bank, memory card, pen drive, earphone, ये सब सड़क से बिल्कुल भी मत लीजिए, कोई भी ज़रूरत नहीं इसे लेने की। और ऐसी बारी आती है स्पीकर्स की। आज के समय में अगर आप कोई स्पीकर लेने वाले हो तो make sure first of all it's a Bluetooth speaker. Headphone jack phone से गायब होता जा रहा है तो यहाँ पे इसकी ज़रूरत नहीं है। इसके साथ ही ये भी है कि आप है ना, हो सके तो स्मार्ट स्पीकर लीजिए। वेल, यहाँ पे मेन फायदा ये कि स्मार्ट स्पीकर को बिना ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के भी यूज़ कर सकते हैं और उसके लिए आपको इंटरनेट कनेक्शन होना ज़रूरी है। तो अगर आपके पास एक ब्रॉडबैंड इंटरनेट कनेक्शन है, घर में वाईफाई है और तब आप एक स्मार्ट स्पीकर लेते हैं, उसका आप ज़्यादा अच्छे तरीके से फ़ायदा उठा सकते हैं। लेकिन अगर आपके घर में ब्रॉडबैंड कनेक्शन नहीं है, फिर भी अगर आप स्मार्ट स्पीकर लेते हैं तो आप शायद उसका उतना अच्छे तरीके से फ़ायदा ना उठा पाए। वैसे वो काफ़ी इंटरेस्टिंग gadget है और देखा जाए तो जियो के कारण जो डेटा रेट्स है वो भी काफ़ी ज़्यादा कम हो गए। थ्री नाइनटी नाइन के अंदर आपको थर्टी एम बी पी एस का प्लान देखने को मिल जाता है। तो देखा जाए तो कोई अगर फोर के tv पे कोई चीज़ इंजॉय करना चाहता है वो कर सकता है उस प्लान में, और जो स्मार्ट स्पीकर वगैरह होते हैं ना उसे भी चलाना चाहता है तो चला सकता है। तो अगर आप अगर इस टाइप का प्लान अगर आपने ब्रॉडबैंड घर में ले रखा है तो आप जो स्मार्ट स्पीकर होता है ना उसे आप अपने घर में ले सकते हैं। वैसे कोई नेसेसरी नहीं है, लेकिन हाँ एक gadget हो जाता है काफ़ी इंटरेस्टिंग। लेकिन अगर किसी भी स्पीकर के अंदर आज के समय में अगर आपको ब्लूटूथ देखने को नहीं मिल रहा है, सारी चीज़ें देखने को नहीं मिल रही, तो ऐसे स्पीकर से दूर रहिए, उनको लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों ये थे कुछ gadgets जिसके बारे में आपको बताना चाहता था कि मेनली इसमें वो चीज़ें जो आप बिल्कुल भी नहीं ले सकते और कुछ कुछ चीज़ें मैंने रिकमेंड कर दी कि उनके कंपैरिजन में आप क्या ले सकते हैं। तो मेरे को लगता है कि इस वीडियो ने आपकी हेल्प करी होगी। तो बिना किसी देरी के वीडियो को लाइक कर लो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दो और अपने दोस्त साथ वीडियो को जल्दी से शेयर कर दो। Thank you आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.